Welcome everybody, my name is Karan Singh, you are watching IAF choice YouTube channel. आज के इस video में हम बात करेंगे कि देखिए Indian Navy का जो offline exam होता है वो किस प्रकार से होता है। देखिए अभी तक तो जो आपने exam दिया होगा navy का वो ऑनलाइन ही दिया होगा, और ऑनलाइन और offline में क्या डिफरेंस है आज की इस video में हम ये भी बात करेंगे। देखिए Indian Navy का जो offline exam हो या ऑनलाइन exam हो, दोनों में जो exam पैटर्न है वो तो डेफिनेटली सेम ही रहने वाला है। जैसा कि आपको पता होगा कि इंग्लिश के आपको 25 क्वेश्चन मिलने वाले हैं और मैथ के 25 और साइंस आता है। देखिए वहाँ पे काफ़ी लोग कन्फ्यूजन में रहते हैं कि फिजिक्स आता है, ये तो डेफिनेटली फिजिक्स आता ही लगभग आपको 15 क्वेश्चन फिजिक्स से ही मिलेंगे, बट आपको जो 10 क्वेश्चन जो कि बायो और केमिस्ट्री से रिलेटेड होते हैं और जो मॉडर्न साइंस है उससे भी रिलेटेड होते हैं। तो आपको ना केवल साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ना है, सबसे ज़्यादा आपको फिजिक्स पढ़ना ही है। उसके साथ में ही देखिए कुछ क्वेश्चन जो बायो से भी आते हैं, कुछ केमिस्ट्री से भी आते हैं। 15 क्वेश्चन यदि आपने इससे पहले भी exam दिया होगा, देखिए offline exam की बात की जाए तो 25 तो ये तो फिक्स हैं आपके इंग्लिश के ही आएंगे, 25 मैथ के आएंगे। तो मैथ में से जो 25 क्वेश्चन है तो मैं गारंटी से कह सकता हूँ कि 15 टू 16 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपने किए होंगे, जिसका आप देखते ही आप आंसर टिक कर सकते हैं। ऐसे डेफिनेटली आने वाले हैं और आते हैं, because मैंने जो दो बार exam इसका offline दे चुका हूँ और दो बार ऑनलाइन दिया था। देखिए मैंने 2017 में दिया था, सबसे पहले 2018 में ही दिया था, पहले भी एक ईयर में 2 टाइम आते थे। तो हम बात कर रहे थे कि जो मैथ की, मैथ में 100% कह सकता हूँ कि 15 टू 16 या 17 क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिनको आप देखते ही टिक कर सकते हैं, इतने ईजी आएंगे। ईजी आपको जब ही लगेंगे जब आपने अच्छे से प्रैक्टिस की होगी, आपने मेहनत की होगी, आपको डेफिनेटली ईजी लगेंगे और आप आसानी से यहाँ से 16 टू 17 नंबर गेन कर सकते हैं, वो भी काफ़ी कम समय में, ठीक है ना। इंग्लिश की बात की जाए तो आपको पता ही है कि 5 क्वेश्चन तो डेफिनेटली पैसे से आने वाले ही हैं, 5 आते हैं, ठीक है ना, 5 क्वेश्चन आते हैं और बाकी का आपको एंटोनियम सिनोनिम पता है और जो भी है इंग्लिश का तो फिक्स है। बाकी का मैथ में मैंने बताया कि आपको जो है मैक्सिमम 16 15, ठीक है ना, इस इतने क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसका आप देखते ही टिक कर पाओगे। यदि आपने पढ़ा होगा अच्छे से तो आपने practice set लगाया होगा। जैसे कि आपको पता है कि आप जो है offline exam के लिए सबसे बेस्ट practice set है, आप, आप अरिहंत का practice set लगा सकते हैं, उससे बेटर है करतार का लगाएं और उससे अच्छा है आप उसका practice set लगाइए जो लूसेंट का। इस प्रकार से देखिए करतार का practice set काफ़ी अच्छा है, एस के की, एस के, एस के का जो practice set होता है वो भी काफ़ी अच्छे हैं इस offline exam के लिए। और बात की जैसे कि मैंने बताया था कि आपको 25 क्वेश्चन साइंस के मिलने वाले हैं। साइंस की बात की जाए तो इसमें 15 क्वेश्चन आपको 15 टू 16 क्वेश्चन फिजिक्स के मिलेंगे, जो कि फिजिक्स के मिलेंगे, ठीक है ना। आपको 2 से 3 न्यूमेरिकल भी इसमें देखने को मिल सकते हैं। और बाकी केमिस्ट्री के कुछ मान लीजिए 5 क्वेश्चन केमिस्ट्री के होंगे और 5 क्वेश्चन मॉडर्न साइंस के हो सकते हैं, आप ऐसे कह सकते हैं बायो के हो सकते हैं या मॉडर्न साइंस हो सकती है, ठीक है ना। बाकी की जीएस की बात की जाए तो देखिए इसमें कुछ आपको जो है अर्थमेटिक के भी क्वेश्चन देखे जाएंगे, 102 रीजनिंग के भी होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं टोटल जीएस आती है, ठीक है ना, इसमें सभी मिक्स रहता है, इसमें थोड़े से जीएस के क्वेश्चन रहेंगे, इसमें जीएस के रहेंगे और ज़्यादातर इसमें साइंस के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है ना, जीएस के, साइंस के, जो कि वन लीनियर साइंस होती है उसके रहेंगे। और इसमें जो रीजनिंग भी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है ना, 25 क्वेश्चन। इस प्रकार से आपके टोटल क्वेश्चन होते हैं 100, और 100 क्वेश्चन के लिए आपको जो टाइम मिलने वाला है वो 1 आवर मिलने वाला है, ठीक है ना, 1 घंटे मिलने वाला है। तो आपको exam में क्या करना है, आपको इसमें 25 नहीं करने, आपको जो आ रहे हैं वही करना है। बिकॉज मैं आपको बता दूं इसकी जो कट ऑफ है वो 42 से नीचे ही जाती है, ठीक है ना, 42 से ऊपर नहीं है। offline exam की बात करिए तो इसकी कट ऑफ काफ़ी बार 38 भी जा चुकी है, 38, 39, 40, 45 से ऊपर तो जा ही नहीं सकती। मैं एक बात 100% कह सकता हूँ कि 45 से कट ऑफ ऊपर नहीं आ सकती अभी की। लेकिन जो फाइनल मेरिट लिस्ट है उसमें लगभग आपके अगर 50 हैं तो 100% आपका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है ना। और आगे बात करी जाए कि एक घंटे में आपको क्वेश्चन 100 नहीं करने हैं, आपको करने हैं 70 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, ठीक है ना, आपको 70 क्वेश्चन करने हैं। जैसे इसमें ज़्यादा टाइम टाइम तो लगेगा नहीं, बिकॉज मैथ में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन मैंने बताया कि 15 टू 16 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आप देखते ही कर सकते हैं। तो इस तरीक़ा से आपके 100 क्वेश्चन आपको 1 आवर में करने होंगे। और देखिए इससे जो सबसे बड़ी बात है कि आपका जो है एक ही दिन में उसी दिन आपका exam हो जाएगा, उसी दिन आपको रिजल्ट बता दिया जाएगा। जो लोग फेल हो जाएंगे वो एक तरफ कर दिए जाएंगे, पास हो जाएंगे वो एक तरफ कर दिए जाएंगे, इनका फिर एडमिट कार्ड लेके इनको घर भेज दिया जाएगा। बाकी के आप लोग जो बचोगे आपकी रनिंग करवाई जाएगी, फिजिकल करवाया जाएगा, ठीक है। और हो सकता है तो उसी दिन मेडिकल हो जाए या अगले, अगले दिन मेडिकल किया जाता है। मोस्टली टाइम होता है कि उसी दिन मेडिकल हो जाता है, अगर टाइम बचा तो आपका अगले दिन मेडिकल हो जाएगा। और उसके बाद जो है यदि आपका रीमेडिकल मिलता है तो आपको वहीं के जो, आ, जो आर्मी का हॉस्पिटल होता है वहाँ पे जा कर के आपको रीमेडिकल फीस जमा करके रीमेडिकल करवाया जाएगा। उसके बाद आपको जो भी है ग्रीन कार्ड है, सॉरी ग्रीन कार्ड तो अभी नहीं मिलेगा, ठीक है ना, आपको रीमेडिकल होगा उसके लिए भी 1 महीने या 2 महीने का टाइम मिलेगा, उसके बाद आपका जो होगा। लेकिन आपको सबसे बड़ी बात ये ध्यान देनी कि आपको केवल exam की ही प्रिपरेशन नहीं करनी। अगर आपकी कट ऑफ आप उसके आसपास जा रहे हैं exam की कट ऑफ के, तो मेरा मतलब है कि आपके जो ट्वेल्थ में परसेंटेज है अभी यदि आपके 82, 81 है, ठीक है ना, इस तरीक़ा से हैं, तो आपका एडमिट कार्ड 100% आने वाला है। और एडमिट कार्ड आने वाला है तो आपका exam भी होगा। exam होगा तो ना आपका केवल रिटन exam होगा बल्कि आपका उसी दिन फिजिकल exam भी होगा। आपका फिजिकल पीएफटी भी उसी दिन होगा, तो आपको पीएफटी की भी प्रिपरेशन साथ साथ करनी है, क्योंकि यही चीज़ है जो आपको पूरी तरह सिलेक्शन दिलाएगी। तो आई होप को आपको समझ में आया होगा कि आपको अब आगे चल के क्या करना है। आपको न केवल exam की तैयारी करनी है बल्कि आपको पीएफटी की भी तैयारी करनी है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, क्योंकि ये एक ही दिन होने वाला है, ठीक है ना। ऐसा तो है नहीं कि ऑनलाइन exam की तरह एक महीने का टाइम मिलेगा फिर रिजल्ट आएगा, रिजल्ट उसी दिन आएगा। तो आपको इसी प्रकार से अगर टोटल सिलेक्शन चाहिए तो सभी, सभी जो है राउंड क्लियर करने होंगे और सभी की तैयारी करनी होगी। तो ये तो होता है। और अब मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि आपको किस प्रकार का practice set पढ़ना चाहिए, कि मोस्टली practice set से ही क्वेश्चन आएंगे ज़्यादातर। और मैथ के लिए तो आपको पता ही है, आगे नेक्स्ट वीडियो में ये बताऊंगी आपको मैथ के लिए कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, इंग्लिश के लिए और साइंस के लिए कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, जिससे कि आपका offline exam में जो काफ़ी हेल्प मिले। तो thank you for watching this video.